खबर बाडमेर के समदड़ी से है जहां कल्यानपूर स्थित निजी अस्पताल की दूसरी मंजिल से गिरने से एक कारपेंटर की मोथ हो गई तो वही मृतक के भाई ने आरोप लगाया है कि अस्पताल से फोन आया कि उसका भाई अस्पताल से नीचे गिर गया लेकिन जब वह अस्पताल पहुंचा तो उसे कई घंटों तक गुमरह किया गया उसने अस्पताल परिसर में ही अपने भाई की खोज की जिसके बाद एक कमरे में उसके भाई का शव मिला मृतक के भाई ने अस्पताल प्रबंदन पर लापरवाही का आरोप लगाया है साथ ही थाने में मामला दर्ज करवाकर कानूनी कारवाई की मांग की है फिलाल पुलिस ने पोस्टमाटम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया है और मामले की जाच परताल शुरू कर दी है कि मामला क्रवाई का माज शुष इंब को सोब दिया लकारा वोगु जोर्वाद ओर लगभान दिया गया है जिरने के परदयात हो गई थी, मैं गया तो कोई सम्हाल लेने के लिए, फिर आने के बाद में मुझे नहीं बताया कि एक ड़ेड़ बेंटेसर, फिर मैंने पुलिस को इंपॉर्मेशन दी, पुलिस आने के बाद में इननों बाड़ी बताई, तब तक इसके कोई ना तो कोई पट्टी बगएर आखी कोई दूसरे वास्पिटल ना है, यहां दूसरे वास्पिटल में कोई डॉक्टर बगएर आए, यहां पर भी कोई नहीं ना दूसरे वास्पिटल